नमस्कार ट्रेनीज, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं Instructor Community की खास पेशकश भारत स्किल्स में। तो ट्रेनीज, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम भारत स्किल्स की वेबसाइट से निकाला हुआ पीडीएफ सॉल्व कर रहे हैं आजकल। तो इसी कड़ी में आज हमने ITI 1st year का टॉपिक BASIC ELECTRICITY लिया हुआ है। ठीक है, इस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि पिछली वीडियो में कि BASIC ELECTRICITY में क्योंकि क्वेश्चंस कुछ अधिक हैं इसलिए उसको हमने दो पार्ट में कवर किया है। इससे पहले पार्ट की वीडियो जो सॉल्व मैंने किया है, ये एक वीडियो उसको अपलोड हो गई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको जरूर देख लीजिएगा। तो आइए उसी वीडियो का पार्ट टू शुरू करते हैं। तो पार्ट टू BASIC ELECTRICITY का क्वेश्चन नंबर 175 है। तो चलिए शुरू करते हैं। How much watt second in one watt hour. जो भी वाला सेक्शन है ये ज्यादातर इसमें पावर से डेडिकेटेड है। तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि पावर क्या होता है, इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है। देखिए, इलेक्ट्रिक पावर को हम डिफाइन करते हैं कि आपने कितनी इलेक्ट्रिक एनर्जी कंज्यूम की है। Rate of consuming electricity, rate of consuming electrical energy is known as electric power upon time. ठीक है, आपने कितनी एनर्जी कंज्यूम की है और कितने टाइम में की है, तो उसको हम बोल देते हैं इलेक्ट्रिक पावर, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक शक्ति। तो एनर्जी कंज्यूम की यूनिट क्या हो जाएगी, इसकी यूनिट होगी जूल, एनर्जी की यूनिट जूल होती है। और टाइम टेकन की यूनिट, टाइम की यूनिट होती है सेकंड, तो उसकी यूनिट बनती है वॉट। तो और एक वॉट बराबर होता है एक जूल पर सेकंड के। ठीक है, बाकी इसके फॉर्मूले की बात करूं तो पावर का फॉर्मूला होता है वी आई। पावर का फॉर्मूला वोल्टेज, जहां पे पी क्या हमारा पावर है, वी वोल्टेज है और आई क्या है, करंट है। ठीक है, इस फॉर्मूले को हम चेंज भी कर लेते हैं, जरूरी नहीं है इसी का यूज हो। इसी फॉर्मूले में अगर हम ओम्स लॉ से वी की जगह I R रख दें तो ये फॉर्मूला ये भी बन जाता है। वी की जगह हम I R रख दें फ्रॉम कहां से, ओम्स लॉ से। ओम्स लॉ मैंने इसके पहले पार्ट में डिस्कस किया है, आप वहां से देख सकते हैं। ठीक है, V equal to I R अगर हम ओम्स लॉ, ओम्स लॉ से रखेंगे तो पी इक्वल टू क्या होगा, I R into आई, तो ये बन जाता है आई स्क्वायर आर। ठीक है, तो ये दो फॉर्मूले जनरली यूज होते हैं पावर के। ठीक है, इतना जानना बहुत है आपके लिए पावर के लिए। अब चलिए इसके क्वेश्चन करते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसका है, how much watt second in one watt hour. एक वॉट आवर में कितने वॉट सेकंड होते हैं। तो देखिए सिंपल सा है, वन वॉट आवर में हमसे पूछा है कि एक वॉट घंटे में कितने वॉट सेकंड होंगे। तो हमको क्या पता है, हमको ये पता है कि एक घंटे में सिक्सटी मिनट्स होते हैं और सिक्सटी मिनट में सिक्सटी सेकंड्स भी होते हैं। ठीक है, तो ये बन जाएगा वन वॉट सिक्सटी इंटू सिक्स छत्तीस सौ सेकेंड्स। तो एक वॉट आवर में कितने आ गए, एक वॉट आवर में आ गए वन वॉट छत्तीस सौ सेकेंड्स। ये ठीक है, छत्तीस सौ वॉट सेकेंड। अगले क्वेश्चन में पूछता है what is the power if an EMF, EMF से कंफ्यूज मत होइएगा, जो वो जो वोल्टेज होता है वोल्टेज का ही दूसरा नाम ईएमएफ होता है, कंफ्यूज करने के लिए दिया है, ठीक है, ईएमएफ को ही वोल्टेज बोलते हैं। Of one volt causes a current flow of one ampere. अब देखिए एक ईएमएफ हमको दिया है एक वोल्ट का, उसकी वजह से एक एम्पेयर का करंट फ्लो हो रहा है, तो हमसे सीधे सीधे पूछा गया है कि उसमें पावर कितनी है, ठीक है। ये सीधे सीधे कुछ नहीं कह रहा है, ये आपसे ये जो है ना ये वॉट की डेफिनेशन पूछ रहा है आपसे और कुछ नहीं है। तो देखिए फॉर्मूला हमारा क्या था, P equals to V I, V कितना है एक, एक वोल्ट है और आई भी कितना है एक वोल्ट, तो ये क्या बन गया वन वॉट, तो इसका आंसर होगा वन वॉट। अगला क्वेश्चन है what is equal to electric power. इसमें इलेक्ट्रिक पावर का क्या है आपको फॉर्मूला बताना है, तो मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले क्या बताया था, इलेक्ट्रिक का फॉर्मूला होता है P equal to V I, मगर इसमें ये वाला फॉर्मूला हमको दिख नहीं रहा है, वैसे भी ऑप्शन मिसिंग है। तो वी की जगह आप आई आर रख दें ओम्स लॉ से तो बन जाएगा आई आर इंटू आई, तो हो जाएगा I square R, P equal to I square R, तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है, स्क्वायर में होगा, मिस प्रिंटिंग है, P equal to I square R इसका फॉर्मूला होता है। यदि एक इलेक्ट्रिक हीटर 10 एम्पेयर का करंट 200 वोल्ट पर कितनी शक्ति की खपत होती है। देखिए कोई एक इलेक्ट्रिक हीटर है उसमें करंट कितना है, 10 एम्पेयर का करंट है और वोल्टेज दी गई है हमको 200 वोल्ट, तो हमसे क्या पूछा गया है, पावर पूछा गया है। सिंपली सीधा सा फॉर्मूला है P equal to V I, V कितना है 200, आई कितना है 10, कितना बनेगा, कितना बनेगा 2000 वॉट्स है, सिंपल। अगला प्रश्न है यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट और 500 वोल्ट्स है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा। इलेक्ट्रिक आयरन का मतलब होता है इलेक्ट्रिक प्रेस, इस्त्री जिससे हम कपड़े प्रेस करते हैं अपने, उसको इंग्लिश में इलेक्ट्रिक आयरन बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए उसका क्या है 220 वोल्ट और 500 वोल्ट की उसकी रेटिंग है, तो हमसे पूछा गया है कि उसका रेजिस्टेंस कितना है। अब देखिए मैं आप, मैंने आपको पावर के दो फॉर्मूले पहले के बताए थे, एक था ये हमारा बेसिक फॉर्मूला था P equal to V I, इसमें हमने वी की जगह क्या रखा था, आई आर रखा था, तो ये बन गया था P equal to I square R. अगर इसमें हम ओम्स लॉ में जाएं, ओम्स लॉ ने हमसे कहा था V equal to I R होता है, तो यहां से आई का मान कितना आएगा, वी अपॉन आर आएगा, ठीक है। तो हम आई की वैल्यू वी अपॉन आर इसमें रख देंगे, इसकी वैल्यू इसमें रख देंगे, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा P equal to V into V upon R, तो पी हमारा बन जाएगा V square by R, P equal to V square upon R बन गया। अब देखिए, ठीक है, तो ये तीन फॉर्मूले होंगे, इन तीनों फॉर्मूले को आपको घुमा के अगर आपको इस तरह से वी और आई के बीच में रिलेशन है तो ये लगाइएगा, अगर आई और आर का है तो ये लगा देना, अगर वी और आर का पूछा तो ये लगा देंगे। इस वाले क्वेश्चन में हमको क्या है, वोल्टेज और पावर में जाना है और रेजिस्टेंस निकालना है, इसलिए हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे P equal to V square upon R. तो देखिए पी कितना दिया है, 500 दिया है, वी कितना है 220 इंटू 220 अपॉन आर, तो आर कितना आ जाएगा 220 इंटू 220 Two twenty upon five hundred. तो इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, फाइव फोर जा ट्वेंटी पॉइंट फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो अब इसको इंटू कर लेते हैं, forty four upon twenty two, two four जा एट, टू फोर जा eight into eighty eight, eight eight sixteen, nine sixty six, ठीक है। तो नाइन्टी सिक्स पॉइंट सिक्स इसका आंसर आ रहा है। देखिए नाइन्टी सिक्स पॉइंट सिक्स इसका आंसर आ गया ओम, ठीक है। सॉरी, रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, ओम होती है, तो ओम इसकी यूनिट हो गई। अगला क्वेश्चन में पूछा है what is the voltage of an immersion heater. एक हीटर है उसकी वोल्टेज निकालनी है, पी हमको दिया है, आई दिया है, तो कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, पी दिया है, आई दिया है, वी निकालना है, तो वाला फॉर्मूला लगाएंगे, P equals to V I, P equals to V I. P हमको दिया है five hundred, equals to voltage हमको निकालनी है, आई दिया है टू पॉइंट टू सेवन, ठीक है। तो ये हो गया पाँच सौ upon two point two seven into V. तो इसे सॉल्व करना है सीधे, तो सॉल्व कर लेते हैं। ये हो गया फाइव हंड्रेड और टू ट्वेंटी सेवन से इसे डिवाइड करना है, पॉइंट हम बाद में काउंट कर लेंगे। तो जाएगा टू टाइम्स, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर फाइव, टू टू जा फोर, दस में चार काटा छः, नौ का चार, ठीक है। पॉइंट लगाएंगे जीरो, फिर से टू टाइम्स जाएगा two twenty seven, sorry two times जाएगा फोर फिफ्टी फोर, दस में चार काटा छः, जीरो जीरो, तो ये बनेगा टू पॉइंट टू, ये जीरो लगाएंगे जीरो, पॉइंट है तो जीरो खुद ही आ जाएगा। कितना टाइम जाएगा अभी, अभी भी टू, टू टाइम्स जाएगा, तो कितना बनेगा फोर फिफ्टी फोर, दस में चार काटा छः, नौ में से पाँच काटा चार, पाँच में चार काटा एक, ठीक है। तो two point two zero two इसका आंसर आ गया। तो वी हमारा आ गया टू पॉइंट टू जीरो टू, ये अरे दो नीचे के जीरो थे तो इंटू हंड्रेड, तो ये बन जाएगा two twenty point two volt. Voltage की यूनिट कितनी होती है, वोल्ट होती है। तो इसका आंसर आ गया टू ट्वेंटी पॉइंट टू वोल्ट। अगला क्वेश्चन है what is the unit of intensity of magnetic field. देखिए जो ये वाला पोर्शन है इसमें या इसके बाद से ज्यादातर क्वेश्चन मैग्नेटिक फील्ड से रिलेटेड है, तो आपको थोड़ा उसके बारे में बता देता हूं। देखिए मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड जो एक होता है मैग्नेटिक फील्ड, एक होता है इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, जो भी कोई करंट कैरिंग कॉइल है या फिर कोई मैग्नेट है, सिंपली आप ले लीजिए कोई मैग्नेट है, मान लीजिए ये कोई मैग्नेट है, इसका नॉर्थ है और साउथ पोल है, तो इसके आसपास क्या होती है, लाइंस होती हैं, एक फील्ड होती है, वो, वो एरिया जहां पे इसका जो मैग्नेटिक फील्ड की पावर फील की जाती है उसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर कुछ ला, इसकी लाइंस बनती हैं इस तरह से, ये तो इसको बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड। और ये इस फील्ड में जहां भी कोई जो हमारा मैग्नेटिक पार्टिकल है वो कोई फोर्स फील कर सकता है, उसको बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो अभी हमसे पूछा है कि इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्या है। इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, मान लीजिए इसका एरिया इतना है, यहां तक है कोई एरिया इसका, तो इस एरिया में कोई अगर यूनिट कैपेसिटी का, कोई अगर यूनिट कैपेसिटी का हमने किसी मैग्नेट का नॉर्थ पोल रखा है तो उस पर कितना फोर्स फील हो रहा है, उसको हम बोलते हैं इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। फिर सुनिए, अगर हमने इस फील्ड में कोई किसी मैग्नेट का यूनिट कैपेसिटी की मैग्नेट का नॉर्थ पोल रखा हुआ है तो इस मैग्नेट में कितना फोर्स फील हो रहा है उसको बोलते हैं हम इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। इसकी यूनिट होती है वेबर, इसको बोलते हैं वेबर पर मीटर, इसे बोलते हैं वेबर पर मीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which law it states about electromagnetic induction. देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन एक बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट है जिसके बेसिस में आपकी ट्रांसफार्मर हो गया, आपकी इलेक्ट्रिक मोटर्स वगैरह हो गया, कई सारी जो चीजें हैं ये आपकी ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की वजह से ही चलती हैं, ठीक है। जो डायनामो आपका होता है जिससे जो मोशन की वजह से Electricity प्रोड्यूस हो जाती है, वो सारे आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे ही काम करता है। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट होता है। जिस कॉन्सेप्ट के अनुसार मान लीजिए हमने यहाँ पे कोई मैग्नेट रखा है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ठीक है, और यहां पर आपने कोई इस तरह से कॉइल रखी हुई है, तो जब आप इस कॉइल को इसके आसपास मूव कराएंगे इस तरह से, तो इसकी क्या होंगी, इस तरह से लाइंस होंगी इसकी मैग्नेटिक फील्ड्स लाइन। तो जब इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड्स लाइन का चेंज होगा, जिसे मैग्नेटिक फ्लक्स बोलते हैं, जब ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसको क्रॉस करेंगी तो इसमें एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है, ठीक है, इसमें एक ईएमएफ मतलब एक करंट जनरेट हो जाता है, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब इसमें पूछा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में कौन सा लॉ बात करता है, ये सबसे इसका सही आंसर है फैराडेज लॉ। फैराडेज लॉ कहता है कि इसमें जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसका वो होगा d phi by d t. D phi का मतलब जो इसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसको क्रॉस करेंगी, ठीक है, d phi by d t. इसके बाद हमारा लेंस लॉ भी आता है, ये भी जान लीजिए। लेंस लॉ इसकी डायरेक्शन के बारे में बताता है। इसने बताया था कि जब हम इससे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को क्रॉस कराएंगे तब इसमें ईएमएफ जनरेट होगा, ट्रांसफार्मर की भी ऐसी वर्किंग होती है, ठीक है। मगर जो लेंस लॉ ने एक चीज इसमें ये ऐड करी थी कि जो ये कि जो भी इसका मूवमेंट होता है ये इस तरह से होगा, इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ कि ये इसके मूवमेंट को अपोज करेगा। अब इसके मूवमेंट को अपोज करना है तो उसका मतलब इसमें जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा इस तरह से पैदा होगा कि ये नॉर्थ पोल बने इसका और ये साउथ पोल बने, तो नॉर्थ इधर आएगा तो इसको अपोज करेगा ये, ठीक है। ये लेंस लॉ ने ऐड करा था, मगर इसका आंसर क्या है, फैराडेज लॉ। अगले क्वेश्चन हमसे पूछा है what is the formula for induced EMF. अब देखिए इंड्यूस्ड ईएमएफ, ईएमएफ के लिए फॉर्मूला होता है B L V sine theta, ये है इसका answer, B L V sine theta. यहाँ पे थीटा की जगह क्यू लिखा है, कंफ्यूज मत होइएगा। ये इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला होता है B L V sine theta. अगला क्वेश्चन बहुत सिंपल है, what does EMF stands for. EMF की फुल फॉर्म पूछी है, तो ईएमएफ की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जिसे आम भाषा में हम लोग वोल्टेज भी कह देते हैं कई बार, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। अगला क्वेश्चन है which is the example of statically induced EMF. अब देखिए, अब जब आप इसको इसके पास इस तरह से लाएँगे तो दो तरह के इसमें ईएमएफ हमारे सामने आता है। एक होता है स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ, एक होता है dynamically induced EMF. Statically induced EMF का एग्जांपल होता है हमारा ट्रांसफॉर्मर। ट्रांसफॉर्मर में क्या होता है, इस तरह से कॉइलिंग्स होती हैं। ये हमारी प्राइमरी कॉइल हो गई, ये हमारी सेकेंडरी कॉइल हो गई, ठीक है। तो जब प्राइमरी कॉइल में हमारा ईएमएफ चेंज होता है उसके बेसिस में इसमें भी चेंज होता है, ठीक है। करंट इसमें ऐसे जा रहा है तो इसमें ऐसा करके जाएगा, ठीक है। तो अगर इसमें कोई डायरेक्शन नहीं है, इसमें कोई मोशन नहीं है, ये स्टैटिक है, देखिए ट्रांसफॉर्मर हमेशा ऐसी रहता है, कोई मूवमेंट नहीं होता है, तो उसको हम बोलते हैं स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ। जबकि जो जनरेटर हमारा होता है, जनरेटर में क्या होता है, जनरेटर में जो हमारी कॉइल्स होती है हमेशा मूव करती रहती हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डायनामिक। डायनामिक का मतलब होता है मोशन। इसलिए अभी हमसे पूछा स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ का एग्जांपल, तो वो होगा ट्रांसफॉर्मर। नीचे पूछा डायनामिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ का एग्जांपल, तो वो होगा जनरेटर, क्योंकि जनरेटर में जो हमारा वो होता है कॉइल, वो घूमती रहती है। अगला क्वेश्चन है which is the unit of electric power. Electric power की यूनिट आपको पता है वॉट होती है। अगला क्वेश्चन है what is the current flow in the bulb. देखिए हमको पी दिया गया है, आर दिया गया है और हमसे पूछा गया है कि जो बल्ब है उससे करंट कितना फ्लो हो रहा है। तो देखिए जब मैंने आपको ये बताया था पावर का फॉर्मूला होता है P equals to V into I, V I होता है, मगर इसमें हमारा वोल्टेज का कुछ रोल नहीं है, किसका रोल है, आर का। तो हम V को आर में कन्वर्ट कर देंगे, किससे, V equals to I R, Ohm's law से। तो V की जगह हम क्या रख देंगे, I R रख देंगे, तो क्या बन जाएगा P equals to I square R. अब देखिए तो यहाँ से I का फॉर्मूला क्या बन गया, P upon R equals to I का स्क्वायर। तो अब इसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, इधर पे कर लेते हैं इसको सॉल्व। तो देखिए P कितना दिया है, 550 दिया है, आर कितना दिया है, 22 दिया है, इक्वल्स टू आई का स्क्वायर, तो जाएगा इलेवन टू जा इलेवन फाइव जा टू सेवन ट्वेंटी फाइव जाएगा। तो आई की वैल्यू कितनी आएगी, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव, जो कितना होता है 5। तो क्या निकालना था हमें, करंट फ्लो, तो आई आ गया हमारा 5 एम्पेयर। तो इसका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है what is the power required. ठीक है, आई दिया है, आर दिया, देखिए पावर निकालना है। तो देखिए इसका फॉर्मूला क्या होगा, P equals to V I, ठीक है, मगर अभी हमको आई और आर से डील करना है, तो वी ओम्स लॉ हम क्या कहते हैं, V equals to I R, तो वी की जगह हम क्या रख लेंगे, आई आर इंटू आई, यहाँ भी आई है, तो बन जाएगा आई स्क्वायर आर. तो अभी इसे सॉल्व कर लेते हैं P equals to I square R को। तो P equals to I, I कितना है zero point four five five into zero point four five five, क्योंकि आई स्क्वायर है, इंटू आर, आर कितना है फोर एट्टी। तो अब इसे इंटू कर लेते हैं, तो ये बन गया four five five upon four five five, ठीक है।
हाँ तो एक एक आपको सलाह और दे रहा हूँ कि DGT में क्या है, ऑप्शंस बहुत क्लोज क्लोज दिया 98.2, 99.2, इसलिए अगर हम इसको अप्रोक्सीमेट लेके करेंगे तो हो सकता है कि हमारा आंसर ऊपर नीचे आ जाए, इसलिए मैंने इसके तीनों प्लेस लेके मैं इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, नहीं तो अगर ऑप्शंस में गैप होता उसको 0.45 या 0.4 लेके भी सॉल्व कर सकते थे। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन, फाइव फोर जा ट्वेंटी टू, तो यही आएगा यहाँ भी five seven two two into into four five जा ट्वेंटी, फोर फाइव जा ट्वेंटी टू, फोर फोर जा सिक्सटीन और एटीन, तो ये बना फाइव बारह सात तीन दस, दो दो चार दो छः और एक सात, आठ दो दस, एक एक दो, ठीक है। तो तीन प्लेसेस में डेसिमल था, तीन तीन छः, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो बन गया zero point two zero seven, तो आ गया zero point two zero seven into four eighty four, four eighty four. अब इसको इंटू करते हैं, four eighty four two zero seven, seven four जा ट्वेंटी एट, सेवन एट जा fifty six plus fifty eight, four seven जा twenty eight plus three thirty three into zero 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 into two four जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट और नाइन। देखिए eight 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 plus three eleven, छः तीन नौ दस, नौ एक दस, ठीक है। तो तीन प्लेसेस में जीरो था तो वन टू थ्री, तो इसका आंसर आ गया हंड्रेड पॉइंट वन एट। तो ये है इसके अप्रोक्स हंड्रेड पॉइंट टू, तो इसका आंसर हो। अगला क्वेश्चन है, what is the rated power in an adjustable resistor bears the following level. ये देखिए कोई रजिस्टर है उसमें one point kilo ohms zero point zero eight ampere दिया है, तो हमको बताना है पावर कितनी है। देखिए फिर से वही सेम चीज है, ठीक है। पी इक्वल्स टू क्या होता है, आई स्क्वायर आर, मगर इसमें एक बात का ध्यान रखना, 1.5 किलो ओम्स है वो, तो उसको ओम्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये zero point zero eight into zero point zero eight into R की जगह क्या आएगा, one point five, one point five into ohm में कन्वर्ट करेंगे तो थाउजेंड इसमें लगा देंगे, ठीक है। मैंने कई बार बताया जहां भी के दिखे किलो का मतलब होता है थाउजेंड, तो उसमें के, अभी ओम्स में तब्दील हो चुका है। तो एट एट ज़ा sixty four, one two three four, one two one two, ऐसा करते हैं इसको अब नीचे ही लिख लेते हैं, ठीक है। इसके जो चार जीरो हैं, एक दो तीन चार into fifteen upon ten into एक दो तीन, तो देखिए इन तीन जीरो से एक दो तीन ये कट गए। अब बस इसको इंटू करना है, तो sixty four into fifteen, five four जा ट्वेंटी, फाइव सिक्स जा thirty two, one four six, ठीक है, जीरो चार दो छः छः तीन नौ, तो आ गया नौ सौ साठ और नीचे कितने तो दो जीरो, तो नाइन पॉइंट सिक्स, तो इसका आंसर आ गया नाइन पॉइंट सिक्स। सिंपल फॉर्मूला, सब कुछ सिंपल है।
अगला क्वेश्चन है, how much voltage will be required to illuminate a 40 watt fluorescent lamp draws a current of 0.10 ampere. देखिए एक 40 वॉट का फ्लोरोसेंट लैंप है जो करंट लेता है, जो कितना करंट लेता है, 0.10 एम्पेयर करंट लेता है, तो उसको हमको बताना है कि कितने वोल्ट की आवश्यकता होगी। ये देखिए इससे आपने घर का भी निकाल सकते हैं हिसाब किताब। देखिए कैसे बताता हूँ। पावर आपको दी है बल्ब की 40 वॉट, ठीक है, करंट आपको दिया 0.10 एम्पेयर, आपसे पूछा गया वोल्टेज पूछी है, तो सीधा सा फॉर्मूला आपको मैं इतनी देर से बता रहा हूँ क्या, P equals to V I, P है 40, वी हमको निकालना है, आई की जगह रख देंगे 0.10, तो वी को उधर को भेज दिए 40 अपॉन 0.1, पॉइंट के बाद जीरो की वैल्यू होती है 0.1, तो इसको हटाएंगे इंटू 10, तो 400 वोल्ट इसका आंसर आ गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, how many hours will take for a 100 watt bulb, 100 watt bulb to consume 1 kilowatt hour of energy. देखिए हमको ये बताना है कि अगर एक 100 वॉट का बल्ब है तो वो 1 किलोवाट आवर एनर्जी कितने समय में खपत करेगा। ये जो किलोवाट आवर होता है ना, ये कमर्शियल एनर्जी की यूनिट होती है। जो गवर्नमेंट हमको एनर्जी बेचती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, वो पावर के रूप में नहीं, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में होती है। जो बिल आपका आएगा उसमें आप गौर करिएगा, उसमें किलोवाट आवर लिखा होता है, ठीक है। तो जो यूनिट्स होती है हमारी, 2 यूनिट, 3 यूनिट, वो सब किलोवाट आवर के बारे में ही बात कर रहे होते हैं। देखिए अब इसका अगर हम सॉल्व करें तो जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है उसका फॉर्मूला सीधे सीधे होता है E equals to I square R T, जहां पर आई क्या है, इलेक्ट्रिक करंट है, आर रेजिस्टेंस प्रतिरोध और टी टाइम हो गया, ठीक है। अब देखिए अब इस क्वेश्चन में हमको टी निकालना है, ठीक है, और इसकी यूनिट वॉट आवर में होती है, इसलिए टाइम इसमें आवर में रखते हैं। और अब देखिए तो चाहे तो आप इसको इस फॉर्मूले से कर लीजिए, क्योंकि E equals to I square R आपको पता है क्या है, पावर होती है, तो E equals to P T बन जाएगा, तो यहाँ से टी आ जाएगा ई अपॉन पी, ठीक है। चाहे यहाँ से निकाल लीजिए, तो ई हमको कितना दिया है, 1 किलो वाट आवर दिया है, और पावर हमको दी है 100 वॉट, ठीक है। अब एक किलो वाट को वॉट में चेंज करेंगे तो किलो का मैंने आपको बताया हिसाब 1000 होता है, तो ये वॉट आवर बनेगा, तब नीचे 100 वॉट आवर बनेगा, ठीक है। तो इससे ये 0 तो आ जाएगा 10 आवर इसका आंसर। दूसरे तरीके से करना चाहते हैं तो पावर का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था शुरू में, क्या होता है, एनर्जी कंज्यूम्ड, कितनी एनर्जी आपने खपत की और कितने समय में की, अपॉन टाइम टेकन। तो पी इसका कितना आएगा, पी हमको अब देखिए तो यहाँ से टाइम का फॉर्मूला क्या बनेगा, T equals to energy consumed upon P. देखिए वही फॉर्मूला बन गया फिर से, यहाँ से भी वही आंसर आएगा, 1 किलो वाट आवर अपॉन 100। तो 1 किलो वाट आवर की जगह आप क्या लिख सकते हैं, 1000 वॉट आवर अपॉन 100। इससे ये कैंसिल, इससे कैंसिल, ये वॉट से वॉट, तो इसका आंसर 10 आवर यहाँ से भी आ गया। चाहे इस मेथड से करिए चाहे इस मेथड से करिए, जिसमें समझ में आ रहा है उससे करिए, तो इसका आंसर आ गया 10 आवर्स।
तो ये थे हमारे BASIC ELECTRICITY के क्वेश्चंस। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने BASIC ELECTRICITY को कवर किया और उसके बहुत सारे महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट्स भी सीखे। इसका, इस वीडियो का पार्ट वन आप जरूर देखिए, हमारे चैनल पर पड़ा हुआ है। इसके साथ ही हमारा ITI के बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल पे हैं, हमारी कई सारी प्लेलिस्ट में आप विजिट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।